हेलो स्टूडेंट्स, मैं eklavya आज आपको footprints without feet का तीसरा चैप्टर the midnight visitor पढ़ाने जा रहा हूँ। द मिडनाइट का अर्थ होता है आधी रात, विजिटर का अर्थ होता है आगंतुक। The midnight visitor का अर्थ होता है आधी रात का आगंतुक। अब हम लोग लाइन बाय लाइन इसकी हिंदी देखते हैं। ऑसेबल यह एक नाम है, ए सीक्रेट एजेंट एक गुप्तचर, एक जासूस, इज एक्सपेक्टिंग आशा कर रहा है, टू गेट प्राप्त करने का, ए वेरी इंपॉर्टेंट एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिपोर्ट। ऑसेबल एक गुप्तचर एक बहुत महत्वपूर्ण रिपोर्ट प्राप्त करने की आशा कर रहा है। अनदर दूसरा, सीक्रेट एजेंट गुप्तचर, मैक्स थ्रेटन्स धमकी देता है, हिम उसको, उसको यहाँ कौन है? ऑसेबल, विद ए पिस्टल एक पिस्तौल लेकर, एक पिस्तौल के साथ, डिमांडिंग मांग करते हुए, द रिपोर्ट उस रिपोर्ट का। एक अन्य गुप्त जासूस मैक्स रिपोर्ट की मांग करते हुए एक पिस्तौल लेकर उसे धमकी देता है। डज ऑसेबल आउटविट, क्या ऑसेबल बुद्धि द्वारा पराजित कर पाता है? हिम उसको, क्या ऑसेबल उसे बुद्धि द्वारा पराजित करता है? आउटविट का अर्थ होता है बुद्धि द्वारा पराजित करना या बुद्धि के द्वारा किसी को हराना या चतुराई से या चालाकी से किसी को हरा देना या पछाड़ देना। Ausable did not fit, Ausable उपयुक्त नहीं बैठता था, एनी डिस्क्रिप्शन किसी भी विवरण के, ऑफ ए सीक्रेट एजेंट एक गुप्तचर के। ऑसेबल एक गुप्तचर के किसी भी विवरण के उपयुक्त नहीं बैठता था। फॉलर हैड एवर रेड, जिसको फॉलर ने अभी तक पढ़ा था। ऑसेबल एक गुप्तचर के किसी भी विवरण के उपयुक्त नहीं था जो फॉलर ने अभी तक पढ़ा था। फॉलोइंग हिम उसका अनुसरण करते हुए, उसके साथ साथ चलते हुए, डाउन द मस्टी कॉरिडोर दुर्गंधयुक्त गलियारे में, of the gloomy French hotel एक अंधकारमय फ्रेंच होटल के, एक अंधकारमय फ्रेंच होटल के दुर्गंधयुक्त गलियारे में उसके साथ चलते हुए, वेयर जहां, ऑसेबल हैड रूम ऑसेबल का कमरा था। Fowler felt let down, Fowler को निराशा महसूस हुई। उस अंधकारपूर्ण फ्रेंच होटल के दुर्गंधयुक्त गलियारे में जहां ऑसेबल का कमरा था, उसका पीछा करते हुए फॉलर निराश हो गया। मस्टी का अर्थ होता है दुर्गंधयुक्त या सीलन भरा। सीलन भरा जगह उस जगह को कहते हैं जहां नमी रहती है, जहां पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है, जहां चिपचिपाहट ज़्यादा रहती है। ग्लूमी का अर्थ होता है अंधकारमय, अंधकारपूर्ण। It was a small room, यह एक छोटा सा कमरा था। On the sixth and top floor, छठे और ऊपरी मंजिल पर। एंड स्केर्सली, और शायद ही और मुश्किल से, ए सेटिंग, उचित, फॉर ए रोमांटिक एडवेंचर, रोमांचकारी कार्यों के लिए। छठी और सबसे ऊपरी मंजिल पर यह एक छोटा सा कमरा था और किसी रोमांचकारी कार्य के लिए मुश्किल से उचित, शायद ही उचित। ऑसेबल वाज, ऑसेबल था, फॉर वन थिंग, एक बात, फैट, मोटा। एक तो ऑसेबल मोटा था, वेरी फैट, बहुत मोटा। एंड देन, और तब, और फिर, देयर वाज हिज एक्सेंट, उसका उच्चारण था, और तब उसका उच्चारण था। दो हालांकि, ही स्पोक, वह बोलता था, फ्रेंच एंड जर्मन, फ्रेंच और जर्मन, पैसबली, काम चलाऊ ढंग से, अच्छी तरह। ही हैड नेवर लॉस्ट, उसने कभी नहीं खोया था, ऑल टुगेदर, कुल मिलाकर, पूर्ण रूप से, कुल मिलाकर उसने कभी नहीं खोया था। दी अमेरिकन एक्सेंट, अमेरिकी लहजा, अमेरिकी उच्चारण। ही हैड ब्राउट, जो उन्होंने लाया था, टू पेरिस, पेरिस में, फ्रॉम बोस्टन, बोस्टन से, ट्वेंटी इयर्स अगो, बीस साल पहले। हालांकि वह फ्रेंच और जर्मन काम चलाऊ ढंग से बोलता था, फिर भी उसने पूर्ण रूप से अमेरिकन उच्चारण को नहीं छोड़ा था, जिसे वह बीस साल पहले बोस्टन से पेरिस लाया था। यू आर डिसअपॉइंटेड, तुम निराश हो। ऑसेबल सेड, ऑसेबल ने कहा, वीजली, शब्दयुक्त सांस लेते हुए, जोर जोर से सांस लेते हुए, ओवर हिज शोल्डर, उसके कंधा के पास। जब हम लोग दो व्यक्ति बात करते हुए सड़क पर चलते हैं तो आपने अनुभव किया होगा, प्रायः एक व्यक्ति कभी-कभी दूसरे व्यक्ति की तरफ घूमकर, दूसरे व्यक्ति की तरफ मुड़कर उसके कान के पास या कंधा के पास मुंह ले जाकर बोलता है। वही यहाँ हो रहा है। ऑसेबल फॉलर के कंधा के पास अपना मुंह लेकर बोल रहा है और उस समय ऑसेबल बहुत जोर जोर से सांस ले रहा था, अर्थात ऑसेबल जो सांस ले रहा था उससे आवाज आ रही थी। उसके कंधे के पास जोर जोर से सांस लेते हुए ऑसेबल ने कहा, तुम निराश हो। यहाँ ऑसेबल फॉलर के कंधे के पास अपना मुंह ले जाकर बोल रहा है क्योंकि दोनों साथ साथ जा रहा था। यू वर टोल्ड, तुम्हें कहा गया, दैट कि I was a secret agent, मैं एक गुप्तचर हूँ, मैं एक गुप्त जासूस हूँ। ए स्पाई, एक जासूस, डीलिंग इन, काम करते हुए, एस्पियनाज, जासूसी का, एंड डेंजर, और खतरे का। तुम्हें बताया गया था कि मैं एक गुप्तचर हूँ, एक जासूस जो गुप्तचरी और खतरे से पूर्ण काम करता हूँ। एस्पियनाज का अर्थ होता है जासूसी। यू विश्ड, तुम्हारी इच्छा थी, टू मीट मी, मुझसे मिलने की, बिकॉज, क्योंकि, यू आर ए राइटर, तुम एक लेखक हो, यंग, जवान, युवा, एंड रोमांटिक, और रोमांचकारी, रसिक, रसिया। तुम्हारी मुझसे मिलने की इच्छा थी क्योंकि तुम एक युवा और रोमांचकारी लेखक हो। यू एनविजन्ड, तुमने पूर्व कल्पना कर ली, मिस्टीरियस फिगर, रहस्यमय आकृतियों की, इन द नाइट, रात में, द क्रैक ऑफ पिस्टल्स, पिस्तौलों की आवाज़, पिस्तौलों की टंकार, ड्रग्स इन द वाइन, शराब में दवाई। तुमने रात में रहस्यमयी आकृतियों, पिस्तौल की टंकार, शराब में मिली हुई दवाई की पूर्व कल्पना कर ली। एनविजन्ड का अर्थ होता है पूर्व कल्पना करना, पहले से सोच लेना, पूर्व अनुमान करना। इंस्टेड, इसके बजाय, इसके बदले, यू हैव स्पेंट, तुमने व्यतीत की है, तुमने बिताया है, ए डल इवनिंग, एक नीरस शाम, in a French music hall, एक फ्रेंच संगीत हॉल में, विद स्लॉपी फैट मैन, एक फूहर मोटे आदमी के साथ, एक मैला कुचैला आदमी के साथ। स्लॉपी का अर्थ होता है मैला कुचैला या फूहर।
इसके बदले, इसके बजाय आपने एक फूहड़ मोटे व्यक्ति के साथ फ्रेंच संगीत हॉल में एक नीरस शाम गुजारी है, एक नीरस शाम व्यतीत की है। हु जो instead of having messages message रखने के बजाय स्लिप्ड सरकाए गए, फिसले हुए, सरकाए गए, मैसेज रखने के बजाय सरकाए गए, संवाद रखने के बजाय इनटू हिज हैंड अपने हाथ में, अपने हाथ में सरकाए गए। बाय डार्क आइड ब्यूटीज काली काली आँखों वाली सुंदरियों के द्वारा, काली काली आँखों वाली अप्सराओं के द्वारा, काली काली आँखों वाली सुंदर लड़कियों के द्वारा। तो क्या बच्चों, आप लोगों के मन में भी सुंदर सुंदर लड़कियों का विचार आने लगा? गेट्स प्राप्त करता है ओनली केवल ए प्रोजेक्ट टेलीफोन कॉल, एक अरोचक telephone call, making an appointment समय निर्धारित करने वाली, इन हिज रूम अपने कमरा में, जो काली आँखों वाली सुंदरियों के द्वारा हाथों में सरकाए गए संदेशों को रखने के बदले अपने कमरा में समय निर्धारित करने वाली केवल अरोचक टेलीफोन कॉलों को प्राप्त करता है। यू हैव बीन बोर्ड, तुम उब गए हो। द फैट मैन मोटा आदमी, चकल्ड हंसा, टू हिमसेल्फ मन ही मन, वह मोटा आदमी मन ही मन हंसा। As he unlocked the door जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, ऑफ हिज रूम अपने कमरा का, एंड स्टूड असाइड और एक तरफ खड़ा हो गया। To let his frustrated guest enter अपने निराश अतिथि को एंटर होने देने के लिए, अंदर आने देने के लिए, प्रवेश करने देने के लिए। मोटा आदमी मन ही मन हंसा। उसके बाद वह अपने कमरे का दरवाज़ा खोलकर अपने निराश अतिथि को अंदर आने देने के लिए एक तरफ खड़ा हो गया।